दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, बिहार इंटर परीक्षा में चौदह सौ इकहत्तर परीक्षा केंद्रों पर लगेंगे ग्यारह हजार सात सौ अड़सठ सीसीटीवी कैमरे। जी हाँ, बिहार में इंटर परीक्षा में सीसीटीवी कैमरे से नजर रखी जाएगी। हर केंद्र पर सीसीटीवी कैमरा लगाया जाएगा ताकि कदाचार मुक्त परीक्षा ली जा सके। राज्य भर में चौदह सौ इकहत्तर परीक्षा केंद्र पर लगभग ग्यारह हजार सात सौ अड़सठ सीसीटीवी कैमरे लगाए जाएंगे। इसकी पूरी जिम्मेवारी संबंधित जिला शिक्षक कार्यालय की होगी। बिहार बोर्ड की माने तो जिला शिक्षा पदाधिकारी को खुद सीसीटीवी कैमरे की मॉनिटरिंग करनी होगी। इसके लिए हर स्कूल में कंट्रोल रूम भी बनाया जाएगा। सीसीटीवी कैमरे पर केंद्र अधीक्षक को नजर रखनी है। अगली बड़ी खबर, बिहार में सरस्वती पूजा पर भी कोरोना का साया, घरों में पूजा, जुलूस पर भी रोक। जी हाँ, बिहार में कोरोना पाबंदी की वजह से इस बार सरस्वती पूजा का आयोजन बड़े पैमाने पर नहीं होगा। डीजे नहीं बजेंगे और न ही जुलूस निकलेगा और लोग घर पर ही पूजा करेंगे। आपको बता दें कि बिहार में 6 फरवरी तक पाबंदी बढ़ा दी गई है। डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह द्वारा जारी आदेश में कहा गया है कि सभी धार्मिक स्थल श्रद्धालुओं और आम लोगों के लिए बंद रहेंगे। किसी भी प्रकार का आयोजन प्रशासन से अनुमति लेने के बाद ही होगी। डीजे और जुलूस पर भी रोक लगा दिया गया है। अगली बड़ी खबर, बिहार में लगातार पांचवें दिन कम संक्रमित मिले, तीन हजार तीन नए मामले, 24 घंटे में 10 की मौत। जी हाँ, बिहार में लगातार पांचवें दिन कोरोना संक्रमण के कम मामले मिले हैं। राज्य में पिछले 24 घंटे में 3003 नए कोरोना संक्रमित मरीजों की पहचान की गई है। वहीं राज्य में 18 जनवरी को चार हजार पाँच सौ इक्यावन, उन्नीस जनवरी को चार हजार तिरसठ, बीस जनवरी को चौंतीस सौ पचहत्तर, इक्कीस जनवरी को तीन सौ नौ नए संक्रमित मरीजों की पहचान की गई थी। राज्य में पिछले 24 घंटे में एक लाख इक्यावन हजार एक सौ इक्कीस सैंपल की कोरोना जांच की गई और संक्रमण दर एक दशमलव निन्यानवे फीसदी रही। एक दिन पूर्व राज्य में संक्रमण दर एक दशमलव संतानवे फीसदी थी। वहीं आपको बता दें कि पिछले 24 घंटे में राज्य में नए संक्रमण के मामले से दोगुने संक्रमित इलाज के बाद स्वस्थ हो गए हैं। इस दौरान राज्य में 6190 संक्रमित मरीज स्वस्थ हो गए हैं और संक्रमितों के स्वस्थ होने की दर बढ़कर छियानवे दशमलव जीरो सात फीसदी हो गई है। पिछले 24 घंटे में राज्य में 10 संक्रमित मरीजों की मौत हो गई है।
अगली बड़ी खबर, वैक्सीनेशन में टॉप पाँच राज्यों में चौथे नंबर पर बिहार। 15 से 18 साल के बच्चों ने उनचालीस प्रतिशत कराया वैक्सीनेशन, प्रिकॉशन डोज वाले बढ़ा रहे चिंता। जी हाँ, स्वास्थ्य विभाग का दावा है कि बिहार वैक्सीनेशन में देश के टॉप पाँच राज्यों में चौथे स्थान पर है। इस दावे के बाद भी चिंता प्रिकॉशन डोज को लेकर है। राज्य में 60 वर्ष से अधिक उम्र वाले गंभीर रूप से बीमार लोगों ने सरकार की चिंता बढ़ाई है। महज 16 प्रतिशत साठ प्लस के लोग ही सुरक्षा का तीसरा डोज लगवाए हैं। स्वास्थ्य विभाग का दावा है कि वैक्सीनेशन में तेजी लाने को लेकर हर स्तर पर काम किया जा रहा है। अगली बड़ी खबर, देश में पिछले 24 घंटे में तीन लाख सैंतीस हजार कोरोना के नए केस, दिल्ली में संक्रमण से 45 मौतें, तीसरी लहर में सबसे ज्यादा। जी हाँ, देश में पिछले 24 घंटे में तीन लाख सैंतीस हजार सात सौ चार नए कोरोना संक्रमित मिले थे। इस दौरान दो लाख बयालीस हजार लोग ठीक भी हुए हैं, जबकि चार सौ बिरासी लोगों की मौत हुई है। आपको बता दें कि फिलहाल देश में इक्कीस लाख तेरह हजार लोग एक्टिव केस है। तीसरी लहर में कुल एक्टिव केस का आंकड़ा पहली बार 21 लाख के पार पहुंचा है। कुल एक्टिव केस ने 31 दिसंबर को 1 लाख और 8 जनवरी को 5 लाख का आंकड़ा छुआ था। इस लिहाज से महज 22 दिन में कुल एक्टिव केस 21 गुना हो गया है। अगली बड़ी खबर, बिहार में गणतंत्र दिवस को लेकर रेलवे में हाई अलर्ट, ड्रोन कैमरे से होगी ट्रेनों व पटरियों की निगरानी। जी हाँ, गणतंत्र दिवस समारोह और भाकपा माओवादी संगठन के प्रतिरोध दिवस को लेकर रेलवे स्टेशनों व जिलों में हाई अलर्ट जारी किया गया है। सुरक्षा एजेंसियों की सूचना पर रेल व जिला पुलिस ने चौकसी बढ़ा दी है। खुफिया रिपोर्ट की सूचना मिलते ही east central railway, eastern railway और नॉर्थ फ्रंटियर रेलवे की सुरक्षा टीम अपने अपने क्षेत्रों की सुरक्षात्मक किलाबंदी करने में जुट गई है। स्टेशनों, ट्रेनों, ट्रैकों तथा विभिन्न रेलखंडों पर चल रही रेलवे परियोजना की निगरानी ड्रोन से करने का निर्णय लिया गया है, ताकि किसी भी अप्रिय घटना होने के पहले समय रहते कार्रवाई की जा सके। वहीं पूर्व मध्य रेलवे के मुख्य जनसंपर्क अधिकारी राजेश कुमार ने कहा कि गणतंत्र दिवस को लेकर जोन के सभी स्टेशनों की सुरक्षा बढ़ा दी गई है। अगली बड़ी खबर, दो बूंद जिंदगी की कोरोना प्रोटोकॉल के साथ बिहार में पल्स पोलियो अभियान 27 फरवरी से। जी हाँ, कोरोना प्रोटोकॉल के तहत बिहार में पाँच दिवसीय पल्स पोलियो अभियान 27 फरवरी से प्रारंभ होगा। राष्ट्रीय पल्स पोलियो टीकाकरण अभियान की तिथि पूर्व में 23 जनवरी 2022 निर्धारित की गई थी, जिसे कोरोना की वजह से बढ़ाकर अब 27 फरवरी 2022 कर दिया गया है। राज्य में कोरोना के बढ़ते प्रकोप से केंद्र सरकार को बिहार के स्वास्थ्य विभाग ने एक पत्र के माध्यम से अवगत कराया था कि अभी पल्स पोलियो टीकाकरण अभियान को चलाना जोखिम भरा रहेगा।
बड़ी खबर 27 मार्च से मुंबई में होगा आईपीएल। वानखेड़े, ब्रेबॉर्न और डीवाई स्टेडियम में खेले जाएंगे टूर्नामेंट के सभी मैच। हालात बिगड़े तो पुणे बैकअप ऑप्शन। जी हाँ, आईपीएल 2022 के आयोजन को लेकर एक बड़ी खबर सामने आ रही है। दरअसल टूर्नामेंट का आयोजन भारत में किया जाएगा और आगामी सीजन के सभी मुकाबले मुंबई में ही खेले जाएंगे। भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड यानी बीसीसीआई के एक सूत्र ने एएनआई को दी जानकारी में इस बात की पुष्टि की है। शनिवार को बीसीसीआई और सभी टीम फ्रेंचाइजी मालिकों के बीच हुई मीटिंग में बोर्ड ने अपनी पसंद के बारे में बताया है। अगली बड़ी खबर, जेडीयू ने 26 उम्मीदवारों की लिस्ट जारी की, योगी के खिलाफ उत्तर प्रदेश में उतरेंगे नीतीश कुमार। जी हां, उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव को लेकर बिहार की सियासत से बड़ी खबर सामने आ रही है। जनता दल यूनाइटेड ने उत्तर प्रदेश में अपने उम्मीदवारों की पहली लिस्ट जारी कर दी है। पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह ने कल दिल्ली में 26 उम्मीदवारों की पहली सूची जारी की है। इसके साथ ही यह तय हो गया कि यूपी में बिहार के एनडीए गठबंधन नहीं चल पाएगा। इतना ही नहीं, उत्तर प्रदेश की योगी सरकार के खिलाफ मैदान में जेडीयू के नेता उतरेंगे और योगी को टक्कर देने के लिए बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार भी यूपी का दौरा करेंगे। यूपी में चुनाव रैलियों को नीतीश कुमार संबोधित करेंगे और पार्टी के उम्मीदवारों के लिए प्रचार भी करेंगे। अगली बड़ी खबर, बीजेपी के वोट काटेगी लोजपा, चिराग बोले हम यूपी में 100 सीटों पर उतारेंगे उम्मीदवार। जी हाँ, लोक जनशक्ति पार्टी यूपी के चुनाव में किस्मत आजमाएगी। चुनाव में पार्टी 100 सीटों पर चुनाव लड़ेगी। ये बात ही पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष सह जमुई सांसद चिराग पासवान ने हाजीपुर में कही है। हाजीपुर लोकसभा क्षेत्र के कई इलाकों में भ्रमण के दौरान उन्होंने ये बातें कही है। चिराग ने कहा कि हम उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव में किस्मत आजमाने जा रहे हैं। लोक जनशक्ति पार्टी यूपी चुनाव में 100 सीटों पर प्रत्याशी उतारने की तैयारी में है। वहीं अगली बड़ी खबर, बिहार में एनडीए का गणित साफ, तेरह पर भाजपा तो ग्यारह पर लड़ेगी जदयू, पारस सहनी और मांझी पर चर्चा नहीं। यह भाजपा कोर कमेटी की बैठक में 2015 के विधान परिषद चुनाव में जीती सभी सीटों पर चुनाव लड़ने पर सहमति बनी है। साथ ही यह भी कहा गया है कि कोई भी निर्णय जदयू के साथ आधिकारिक बातचीत के बाद ही लिया जाएगा। अगर जीती हुई सीटों पर दावेदारी बनी तो भाजपा को तेरह सीटें मिलेगी, ग्यारह जदयू के खाते में जाएगी। हालांकि कुछ सदस्यों की राय थी कि सीटिंग गेटिंग के फॉर्मूला से भाजपा तेरह पर दावा करे, नौ सीट जदयू के दे और बची हुई दो सीटें आपस में बांट ले, यानी भाजपा चौदह और जदयू दस सीटों पर लड़े। इनमें से कुछ सीटों की अदला बदली भी हो सकती है। लोजपा, पारस गुट, हिंदुस्तान आवाम मोर्चा और विकासशील इंसान पार्टी को सीट देने के सवाल पर भाजपा कोर कमेटी में कोई चर्चा नहीं हुई है।
अगली बड़ी खबर, बिहार में 24 जनवरी के लिए अलर्ट जारी, ठंड में बारिश के साथ ओला पड़ने के आसार। जी हाँ, शनिवार की शाम से अरब सागर की ओर से आ रही सूखी पछुआ और बंगाल की खाड़ी से आ रही नमी युक्त पुरवैया का मिलान बिहार के दक्षिणी पश्चिमी हिस्से में हो चुका है। आईएमडी के मुताबिक दक्षिणी बिहार में दक्षिणी पश्चिमी और उत्तर बिहार में दक्षिणी पूर्वी हवा का प्रभाव हो रहा है। हवाएं चार से छह किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चल रही है। मौसम विज्ञान केंद्र ने 24 जनवरी को पूरे बिहार के लिए अलर्ट जारी किया है। इस दौरान सामान्य से मध्यम बारिश होगी। कुछ स्थानों पर ओला गिरने की भी आशंका है। बड़ी खबर, बिहार में मास्क जांच अभियान में धराए सैकड़ों लोग, 26 वाहनों को किया गया जब्त। कोरोना प्रोटोकॉल का सख्ती से पालन कराने प्रशासन ने कसी कमर। जी हां, कोविड प्रोटोकॉल का पालन कराने के लिए परिवहन विभाग द्वारा शनिवार को पटना समेत राज्य के सभी जिलों में सार्वजनिक परिवहनों के वाहनों में विशेष मास्क अभियान चलाया गया। इस दौरान मोटर वाहन अधिनियम के विभिन्न धाराओं के तहत लगभग दो सौ चौरानवे वाहन चालकों पर जुर्माना लाया गया एवं छब्बीस वाहनों को जब्त करने की कार्रवाई की गई। यह अभियान जिलों में डीटीओ, एमवीआई और ईएसआई द्वारा चलाया गया। वहीं परिवहन सचिव ने बताया कि सार्वजनिक परिवहन के वाहनों में मास्क जांच के साथ वाहनों के प्रदूषण एवं परमिट की भी जांच की गई। प्रदूषण फेल वाहनों पर जुर्माना लगाया गया। वहीं बिना परमिट के विभिन्न रूटों पर चलाए जा रहे वाहनों पर कार्रवाई की गई। अगली बड़ी खबर, बिहार के इस जिले में सरस्वती पूजा के लिए रोड पर चंदा वसूलने वाले रंगदारी एक्ट में जाएंगे जेल। भोजपुर में शुरू हुआ अभियान। जी हां, सड़कों पर चंदा वसूलने वालों के खिलाफ कार्रवाई में ढिलाई थानेदारों पर भी भारी पड़ सकता है। शुक्रवार को जिलाधिकारी रोशन कुशवाहा एवं एसपी विनय तिवारी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में सड़कों पर जबरन चंदा वसूलने वाले अराजक तत्वों से सख्ती से निपटने का निर्देश दिया है। साथ ही रंगदारी एक्ट के तहत एफआईआर दर्ज कर जेल भेजने का फरमान भी जारी किया गया है। और अंत की बड़ी खबर, ट्रेन में सफर में अब देर रात तक गप्पे नहीं, फोन पर भी तेज साउंड नहीं चला सकते हैं। रेलवे ने लागू कर दी है ऐसी व्यवस्था। जी हाँ, यात्रियों के लिए यात्रा को और अधिक आरामदायक और सुखद बनाने के लिए भारतीय रेलवे ने नए नियमों का एक नया नियम बनाया है। अब भारतीय रेलवे द्वारा लाउड म्यूजिक और लाउड फोन पर बात करने पर प्रतिबंध लगाने की तैयारी में है। नए नियम के बाद जो यात्री तेज आवाज में बात करते या तेज संगीत बजाते हुए पकड़े जाएंगे, उनके साथ सख्ती से निपटा जाएगा। इस बारे में रेलवे बोर्ड ने सभी जोनल रेलवे के नाम एक चिट्ठी भेज दी है। आज के लिए आपका सवाल बताए कि रेलवे के द्वारा लागू किया जा रहा है नया नियम आपके अनुसार सही है या नहीं, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।